दोस्तों, जमुनापुर गांव में रामू नाम का एक गरीब आदमी अपनी तीन बेटियों और एक बेटी के साथ रहता था। रामू की पत्नी सालों पहले भगवान को प्यारी हो गई थी। रामू खेतों में काम करने के साथ साथ अपने बच्चों पर भी ध्यान देता था, लेकिन रामू ने अपनी पत्नी की बीमारी के चलते गांव के जमुना लाल सेठ से ढेर सारा कर्ज ले रखा था। जमुना लाल ब्याज पर ब्याज लगाकर रामू की आधी आमदनी ले लेता था। जमुना लाल कहता है, तुम्हें मेरे पैसे देने में कितना टाइम लगेगा, वरना मैं तुम्हारी खेत हड़प लूंगा और तुम्हारा घर भी। तो रामू कहता है, सेठ जी थोड़ा टाइम दो, मैं चुका दूंगा, तुम्हारा ब्याज ज्यादा लगता है। और जमुना लाल कहता है, मैं कुछ नहीं जानता हूँ। और रामू उस दिन से दुगनी मेहनत करना शुरू कर देता है। खेतों में काम करने के साथ साथ और भी कई तरह के काम करता है। और रामू शंकर भगवान का बहुत बड़ा भगत था, लेकिन वे दुख झेलते हुए भी शंकर भगवान की पूजा करना नहीं भूलता था। और रामू एक दिन खेत से काम करके आ रहा था, तभी उसकी बड़ी बेटी रोकर उसके पास आती है और बोलती है, पिताजी हम तीनों की स्कूल की फीस नहीं भरी, हमें स्कूल से बाहर निकाल दिया गया। और रामू अपनी तीनों बेटियों के साथ प्रिंसिपल के पास पहुंच जाता है और विनती करते हुए बोलते, मैडम जी मैं बहुत गरीब आदमी हूँ, आपसे मेरी गरीबी छुपी नहीं है, मेरा सपना है मेरी बेटी पढ़ लिख कर कुछ बन जाए। लेकिन प्रिंसिपल बोलती है, देखो रामू, स्कूल दया धर्म पर नहीं चलता है बल्कि पैसों पर चलता है, तुम्हें पैसे जमा कराना पड़ेंगे। उसके बाद रामू अपनी तीनों बेटियों को लेकर वापस अपने घर चला जाता है और रामू अपनी बेटियों को दिलासा देकर बाहर काम करने जाता है और एक पेड़ पर चढ़कर वह फल तोड़ रहा था तो वे पेड़ की डाली टूटकर नीचे गिर जाता है। तो रामू चिल्लाता है और कुछ लोग दौड़कर रामू के पास जाते हैं और उसे घर पहुंचा देते हैं। तो रामू का पैर टूट गया और बच्ची रोती हुई बोलती है, यह शंकर भगवान मेरे पिताजी तो आपकी बहुत पूजा करते हैं, फिर भी हमेशा संकट क्यों देते हैं। और रामू काम पर नहीं जाता था, इसलिए उसके घर में कंगाली छा गई और शंकर भगवान एक भिखारी बालक का रूप धारण करके और रामू के घर में एक ही रोटी बनी थी, तभी वह बच्चा रामू के घर पहुंचकर आवाज लगाता है और उस एक रोटी को भी रामू उसको दे देता है। और रोटी खाते ही बालक मुस्कुराते हुए बालक बोलता है, यह रोटी तो बहुत स्वादिष्ट है। और रामू को अपने कमंडल से पानी पिला देता है। तो रामू का पाव ठीक हो जाता है और बालक रामू के साथ खेत में काम करने के लिए चले जाते हैं। तो बालक अपने थैले में से बीज निकाल कर देता है और एक तरफ वे बालक हल में जुड़कर खेत को जोत देते हैं। रामू के खेत में शिवलिंग उगते हैं और रामू और उसकी बेटी बाजार में जाकर शिवलिंग बेचने लगते हैं। तो रामू की लड़की बोलती है, बीमारी दूर करने वाले शिवलिंग ले लो। रामू एक औरत को शिवलिंग दे देता है तो औरत की आंखें ठीक हो जाती है। उसके बाद वे औरत रामू को ढेर सारे पैसे देकर चले जाते हैं और रामू की दुकान पर भीड़ लगने लगती है। तो रामू बहुत पैसे कमा लेता है। रामू जमुना लाल का पैसा चुका देता है और बच्चों की स्कूल की फीस भी जमा कर देता है। अगर दोस्तों आप भी शंकर भगवान से प्यार करते हो तो वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब करें।